पहली बार ऐसा हुआ है कि कक्षा दसवीं और बारहवीं के दोनों के ही नतीजे एक ही साथ एक ही दिन सीबीएसई ने जारी किए हैं। क्या कारण रहा इसके पीछे और कैसे रहे इस बार के नतीजे, जानने के लिए हमारे साथ और जानकारी देते हुए जुड़ रहे हैं डॉक्टर संयम भारद्वाज जी, कंट्रोलर ऑफ एग्जामिनेशन। आइए उनसे बात करते हैं। सर, पहली बार ऐसा हुआ कि दोनों ही रिजल्ट्स आपने एक ही दिन जारी किए, क्या कारण रहा, क्या प्रेशर ज्यादा रहा?
नहीं, प्रेशर की बात नहीं है, ये तो कार्य को पूरा करने की बात है। हम लोग लगातार अपने काम को कर रहे थे और हमने अपना शेड्यूल अब की बार बनाया था, क्योंकि हमने परीक्षाएं देर से आयोजित की थी। परीक्षाओं का समय अवधि जो है वो ज़्यादा थी, 51 डेज़ तक हम लोगों ने परीक्षाएं आयोजित की, जिससे कि बच्चे जो हैं उनको दो पेपर्स के बीच में, एग्ज़ाम के बीच में समय मिल जाए। तो वो सारा जो टाइम का लॉस था उसके लिए हम लोग यहाँ पर काम कर रहे थे कि हम यहाँ काम करें और जो 31 जुलाई हमारी निश्चित तिथि थी कि जब तक हमको रिजल्ट डिक्लेयर करना है, तो उसके लिए हम लगातार पैरेलल में एक शेड्यूल बनाकर काम कर रहे थे और लगभग दिन रात काम चल रहा था उसके ऊपर। तो पहला फोकस हमारा क्लास ट्वेल्थ के ऊपर था, जिससे कि क्लास ट्वेल्थ हम अगर डिक्लेयर कर देते हैं तो वो बच्चे जो बाहर जाने वाले हैं या कहीं किसी को एडमिशन की समस्या है तो उसका निदान हो सके। तो कल रात हमारा कक्षा 12 का रिज़ल्ट तैयार हुआ और हमने सुबह उसको डिक्लेयर किया। साथ ही सारे रीजनल ऑफिस सभी कक्षा 10 की तैयारी भी कर रहे थे और काफ़ी समस्याएं उसमें थीं, लेकिन वो जल्दी जल्दी हम लोगों ने रिजॉल्व किया और कक्षा 10 के रिज़ल्ट को भी हमने आज घोषित किया। एक और भी बहुत बात मन में थी कि आज जैसे हमने किया तो कोई छुट्टी के दिन हम रिज़ल्ट घोषित ना करें। हमारे अध्यापकों ने बहुत लंबे समय तक अपनी सेवाएं जो हैं कोविड पीरियड में स्कूल आकर दी हैं, तो था कि उनकी छुट्टी खराब ना हो और वो छुट्टी को ठीक से एंजॉय करें और बच्चे भी अपना काम जो है जब रिज़ल्ट निकालना ही है तो जो मंडे तक अभी हमने डिसाइड किया था उसको हम आज निकाल पाए, वो केवल इसीलिए कि एक ध्येय हमने रखा और उस ध्येय को पूर्ण करने के लिए सब लोगों ने हमारा साथ दिया।
केंद्रीय शिक्षा मंत्री ने भी ये बात कही थी कि 45 डेज का जो समय होता है, अंतराल होता है, परीक्षा के बाद लग जाता है चेकिंग होने में। 15 जून तक 12वीं कक्षा के पेपर होते रहे थे। इस अनुसार ये हम कह सकते हैं कि टाइम जो है वक्त से काफ़ी पहले आ गया है रिजल्ट।
जी देखिए, रिजल्ट वक्त से पहले यहाँ पर एक बात और समझने की है कि अब की बार का रिजल्ट वो एक परीक्षा का रिजल्ट नहीं है, वो दो परीक्षाओं का रिजल्ट है। टर्म वन की परीक्षा, टर्म टू की परीक्षा। टर्म वन की परीक्षा में हम हमने बच्चों को उनकी परफॉर्मेंस ज़रूर बताई थी, लेकिन जब हमको रिजल्ट बनाना था तो रिजल्ट बनाने के लिए इन सारे बच्चों को की जितनी भी पॉकेट्स होती हैं, हर बच्चे के हमको पाँच से छः नंबर चाहिए होते हैं सब्जेक्ट के, उसके थ्योरी के चाहिए होते हैं, उसके प्रैक्टिकल के चाहिए होते हैं, इंटरनल असेसमेंट के चाहिए होते हैं। तो ये करीब दस करोड़ पॉकेट्स थी जिनको कि हमको भरना था और तब हमको रिजल्ट डिक्लेयर करना था।
इसके अलावा बहुत सारे बच्चे ऐसे थे जो किसी को टर्म वन में कोविड हुआ, किसी को टर्म टू में कोविड हुआ, कोई टर्म वन में क्वारंटाइन पर था, कोई टर्म टू में क्वारंटाइन पे था, कुछ बच्चे नेशनल इंटरनेशनल स्पोर्ट्स में टर्म वन में थे, कोई टर्म टू में थे। तो ये जो सारे इस तरीके के विविध तरीके के जो केसेस थे उन सबको भी इंटरनली और एक एक कर कर हमको सबको देखना था। तो ये सारे केसेस को इंटर एक एक कर कर देखा गया और उनका रिजल्ट भी हम लोगों ने घोषित किया एक नीति के तहत। तो ये पूरा समय इतना लगना स्वाभाविक था और ये बहुत कम समय है जिसमें कि इस रिजल्ट को पूरा किया गया।
सर थर्टी सेवेंटी का रेशियो रखा गया आपकी तरफ से, टर्म वन को थर्टी दिया गया है, टर्म टू को सेवेंटी दिया गया है। क्या कुछ चीज़ें ध्यान में रखकर ऐसा डिसाइड किया गया है? प्रैक्टिकल्स को फिफ्टी फिफ्टी का रेशियो दिया गया है, क्या कुछ और जानकारी है सर इस मामले में?
देखिए, पहली बार कोविड की वजह से हमने दो टर्म में परीक्षाएं आयोजित कराई। टर्म वन की परीक्षा का जब निर्णय लिया और जब परीक्षाएं आयोजित हुई, बहुत समय नहीं था, स्कूल भी नहीं खुले थे, बच्चे स्कूल नहीं जा पा रहे थे, उनकी ऑनलाइन क्लासेस चल रही थी। क्योंकि हमको एक कोई रियलिस्टिक डाटा चाहिए था, इसलिए हम लोगों ने कहा कि ठीक है, हम जो है टर्म वन की परीक्षा ऑब्जेक्टिव टाइप के सहारे करा देते हैं। तो उस मेथड से हमने टर्म वन की परीक्षा का आयोजन तो किया, लेकिन टर्म वन के लिए जो ऑब्जेक्टिव परीक्षाएं थी, बच्चे बहुत ज़्यादा उस पर प्रैक्टिस नहीं कर पाए थे। वहाँ पर बाइनरी मार्किंग स्कीम थी, या तो पूरे मार्क्स मिलेंगे या ज़ीरो मिलेगा। तो ऐसे में जब हमारी अगर कहीं जो नॉर्मल हमारे क्वेश्चन पेपर्स होते हैं या परीक्षाएं होती हैं, अगर उसमें तीन पार्ट में तीन स्टेप में बच्चे को कोई रिप्लाई देना है और दो गलत हों और एक सही हो तो वहाँ एक नंबर मिलता है, ज़ीरो नहीं मिलता। तो उसमें बच्चे को मार्क्स ज़रूर मिलते हैं, जबकि टर्म वन में ऑब्जेक्टिव टाइप में ऐसा नहीं था। तो इसलिए ये प्रयास किए गए कि टर्म वन में जो बच्चों की परफॉर्मेंस है, क्योंकि वो एक टेक्निकल प्रॉब्लम है, तो वहाँ पर उसको कम रखा जाए और टर्म टू जो कि नॉर्मल है, हर तरी हर साल जिस तरीके से परीक्षाएं होती हैं, तो इसलिए उसको वेटेज ज़्यादा दी जाए और तब बच्चों का रिजल्ट घोषित किया जाए। तो ये वाइडर कंसल्टेशन के बाद जो हम लोगों को स्कूल से फीडबैक मिली और जो हमारी कंसल्टेटिव प्रोसेस था, उसके बाद ये तय किया गया कि यहाँ थर्टी और सेवेंटी और प्रैक्टिकल इंटरनल हैं, वो पहले भी दोनों पहले भी वहीं हुए थे।
एक और सवाल सर, दसवीं और बारहवीं अब दोनों के रिजल्ट डिक्लेयर हो गए हैं, जो नया सेशन 2023 का शुरू होने वाला है, क्या वो 15 फरवरी से शुरू होने वाला है? इस पे ज़रा स्पष्टीकरण चाहिए, जिस तरीके से सोशल मीडिया पर खबरें आना स्टार्ट हो गई हैं पहले से।
जी आ, बिल्कुल, हमने आज जो सुबह अपनी प्रेस रिलीज जारी की, उस प्रेस रिलीज में लिखा है कि 15 फरवरी 2023 से परीक्षाएं होंगी। हम चाहते हैं कि हमारे बच्चों को जो नेक्स्ट ईयर परीक्षा में बैठेंगे, क्योंकि वो नॉर्मल परीक्षा होगी, उनको पहले से ये पता हो कि कब से परीक्षाएं होंगी, तो वो अपनी तैयारी उसी तरीके से करेंगे, स्कूल्स उसी तरीके से संचालित होंगे। तो अभी जो हम लोगों ने डेट डिसाइड की है वो 15 फरवरी है। हम चाहते हैं बैक टू नॉर्मल पहुंच जाएं हम, और जो पिछले दिनों में हमारी 19 में और 20 में जो परीक्षाएं हुई वो परीक्षाएं फिफ्टींथ फरवरी के अप्रॉक्सीमेटली हम शुरू करते हैं, जहां पहले हम स्किल की परीक्षाओं को ले लेते हैं, उसके बाद नॉर्मल परीक्षाएं हम जो सब्जेक्ट्स हैं उनकी करते हैं।
सर, पासिंग परसेंटेज टेंथ और ट्वेल्थ दोनों का अगर हम कंपेयर करें पिछले साल के मुकाबले, जब कोविड के कारण परीक्षाएं नहीं हो पाई थी, कैसा रहा है सर इस बार?
देखिए, अगर हम कहीं इसको कंपेयर करें तो पिछले तीन साल होते हैं 19, 20, 21 और 22। आ, तो 22 का कंपैरिजन हमको करना है, तो 22 में जो 21 का है उस ईयर को हम कंपेयर करने के लिए ना रखें। वो इसलिए ना रखें क्योंकि हमारा ये रिजल्ट जो था एक नीति के तहत बना था, टेबुलेशन पॉलिसी के तहत, जिसमें कि स्कूल्स ने अपनी तरफ से उसको वर्कआउट किया था, जो पॉलिसी हमने बनाई थी। तो अगर हम इसको कंपेयर करते हैं 2020 के साथ, जो कि बहुत ही रीजनेबल है, तो उसके कंपैरिजन में बच्चों ने मेहनत की है और बच्चों का जो जो परफॉर्मेंस है वो दोनों ही कक्षाओं में, कक्षा 10 की बात हो या कक्षा 12 की बात हो, इम्प्रूव हुआ है।
जैसे कि आप बता रहे हैं इम्प्रूव हुआ है सर, कुछ बहुत ही शॉकिंग आंकड़े भी सामने आ रहे हैं। अगर हम सरकारी स्कूलों की बात करें या सरकारी सहायता प्राप्त स्कूलों की बात करें तो वहाँ पर दसवीं कक्षा में जो रिजल्ट है वो पिछले साल के मुकाबले, जैसे दसवीं की अगर मैं बात करूँ तो 76% पिछले साल था, जो माफ़ कीजिएगा 76% इस साल आया है पासिंग परसेंटेज, जो पिछले साल 95% तक था सर। और अगर हम बात करें आ, सरकारी एडेड स्कूल की, गवर्नमेंट एडेड स्कूल की, तो वो पिछले साल 80 के इस साल 80.91% आया है और इस साल जो है वो रिजल्ट 80 आया है, वहीं पिछले साल 95 के करीब था। तो कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा फ़र्क नज़र आ रहा है। अगर हम 2020 से कंपेयर करें, 70% के आसपास परसेंटेज बनी है, 21 में जो परसेंटेज है वो कहीं ना कहीं 95 96 के आसपास पासिंग परसेंटेज रही है, जो इस साल फिर से घट गई है। तो गवर्नमेंट स्कूल्स में ऐसा आंकड़ा क्यों सामने आया है?
देखिए, मेरी अपनी ओपिनियन ये है कि हम ट्वेंटी ट्वेंटी और ट्वेंटी ट्वेंटी टू को कंपेयर करते हुए जब चलेंगे तो ऐसी संभावनाएं हो सकती हैं कि इन स्कूलों में पढ़ने वाले छात्र वो उस वर्ग के छात्र हैं जिनके पास शायद टेक्नोलॉजी जो है वो उपलब्ध नहीं हो। तो जो टर्म वन की परीक्षाएं थीं और टर्म टू में भी बहुत कुछ समय तक अगर कहीं कोई ऑनलाइन परीक्षाएं हुई या कोई बात है, तो वो टेक्नोलॉजी ना होने की वजह से वो पढ़ाई का वो स्तर ना रहा हो जो कि प्राइवेट स्कूल के बच्चों के पास है, जहाँ पे कि उनके पास मोबाइल फ़ोन और नेट कनेक्टिविटी और दूसरे जो सुविधाएं हैं वो उपलब्ध हैं। अभी तक हम लोगों की तरफ से ऐसा कोई स्टडी नहीं की गई कि हम ये देखें, लेकिन मुख्यतः मुझे महसूस होता है ये केवल टेक्नोलॉजी जो डिवाइड की जो इशू है वो हो सकता है कि उनका रिजल्ट में थोड़ा बहुत अंतर हो। इसके अलावा एक जो दूसरा ज़रूर अंतर होगा वो ज़रूर अंतर हमारा ऑब्जेक्टिव टाइप पैटर्न का रहा होगा इनके साथ, क्योंकि जो हमारे प्राइवेट स्कूल के बच्चे हैं वो लोग कंपटीशन की तैयारी करते हैं तो थोड़ा बहुत जो है ऑब्जेक्टिव टाइप परीक्षाओं के बारे में जानते हैं। लेकिन जो गवर्नमेंट स्कूल के हैं उनका सामान्यतः जो परिवेश है वो ये कि वो नॉर्मल पढ़ाई शुरू करते हैं, अपनी उसी कक्षा की पढ़ाई करते हैं और उसी पर ध्यान केंद्रित करते हैं। और उस बीच में अगर एक नया प्रारूप अगर कोई ऐसी परीक्षा का आता है तो उसकी वजह से उनकी परीक्षा पर जो उनकी परफॉर्मेंस है वो प्रभावित हो सकती है।
आखिरी सवाल सर, अब स्थिति जो है वो नॉर्मलसी की तरफ आ चुकी है, सभी चीज़ें नॉर्मल चल रही हैं, तो परीक्षाएं जो अब तक कोविड के कारण दो भागों में ली जा रही थी, टर्म वन और टर्म टू, क्या अब ये हम माने कि जो नया सत्र शुरू होगा तो उसमें परीक्षाएं अब टर्म वन टर्म टू में नहीं रहेंगी, एनुअल परीक्षाएं होंगी?
बिल्कुल, मैं भगवान से प्रार्थना करूंगा कि कोविड और कोविड जैसी समस्याएं राष्ट्र में या आ, हमारी पृथ्वी पर ऐसी ना हो और परीक्षाओं का संचालन जो है वो जिस तरीके से चलता है वो उसी तरीके से चले, बच्चे पूरे साल पढ़ें और उसके बाद अपनी परीक्षाएं दें और एनईपी के तहत हम उनको उनकी जो परफॉर्मेंस है उन, उनको इम्प्रूव करने के लिए ज़्यादा अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करें, उस पर हम लोगों का ध्यान केंद्रित।
अभी इस पर आधिकारिक तौर पर आप पुष्टि नहीं दे रहे हैं कि एनुअल परीक्षा होगी या नहीं होगी?
एनुअल ही परीक्षा होगी। हम लोगों ने जब तिथि निर्धारित कर दी है पंद्रह फरवरी से होंगी तो केवल एक परीक्षा होगी। और जो विशेष बात है वो मैं ये कहना चाहता हूँ कि एनईपी के तहत परीक्षा एक होगी, लेकिन उसके बाद हम उनको चाहेंगे कि अपॉर्चुनिटी मिले उनकी अपनी, उनको अपनी परफॉर्मेंस इम्प्रूव करने की, वो कम पार्ट एग्जाम हो, कम पार्ट के बाद कहीं कोई और हो, उस चीज़ पर हमारा ध्यान केंद्रित होगा।
बहुत शुक्रिया एबीपी न्यूज़ से बात करने के लिए। तो देखिए, कंट्रोलर ऑफ एग्जामिनेशन CBSE संयम जी से हमने बात करी। नए सत्र की डेट अनाउंस हो चुकी है, 15 फरवरी 2023 से नया सत्र शुरू हो सकता है और एनुअल परीक्षाएं होंगी। जैसा कि अब फिलहाल दो भागों में परीक्षाएं हो रही हैं, तो नए सत्र के छात्रों के लिए एक साइन ऑफ रिलीफ है, राहत की खबर है कि उन्हें पूरे साल में एक परीक्षा देनी होगी। कैमरा पर्सन वेद प्रकाश पांडे के साथ अजातिका सिंह, एबीपी न्यूज, दिल्ली।